प्लान तो वहीं दूसरी तरब आध्या की दोस्त से भी उसे बताती है कि उसे जैसे प्यार हो गया है उदर जै की मा जै को बोलती है कि वो आश्वर्या को डॉक्टर के पैस ले जाए और आश्वर्या को चुपके से बोलती है कि वो पूरे दिन जै को बिजी रखे और जब जै रेडी होकर आश्वर्या को वो हॉस्पिटर लेकर जाने के लिए निकलते हैं तब ही जै को आता है क कि आद्या की तबियत है खराब जिसे सुनकर आद्या से मिलने के लिए जै भागता है ये बात जै की मां को अच्छी नहीं लगती वही जब जै गाडी से जाने वाले होते हैं तबी वहाँ पहुच जाती है पुलिस और वो जै की driving license भी ले जाती है अपने साथ जिसके बाद जै बहुत परिशान होते हैं और वहाँ से भागते हैं आद्या के पास क्योंकि उन्हें आद्या से मिलना है वहीं उपर से ये सब नजारा एशुरा देख रही है और होती है शौक वहीं दूसरी तरफ सिरल की कहानी में आता है नया ट्विस्ट जब जै घर पर पहुशते हैं आद्या के और वह आद्या को बिमार देख उसके लिए किचन में जाकर कुछ बनाने की कोशिश करते हैं तब ही वहाँ किचन में आ जाती है आद्या जिसे जै आराम से बिठा कर बनाने लगते हैं उसके लिए गर्मा गरम सूप लेकिन तब ही अचानक जै को लग जाती है चोट जिसे देखकर आध्या भाग कर आती है उसके पास और करती है उसका क्यार और इसे बीच वो जै को बता देती है कि वो ठीक है उसे कुछ नहीं हुआ है जिसके बाद जै को आता है गुसा आध्यापर और वो गुसे में होकर लाल बरस पड़ता है आध्यापर और उसे खरी-खोटी सुना कर वहां से चला जाता है